गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ पाएँ सरकारी नौकरी देशी हरियाणा। फ्रेंड्स, इस चैनल पर हमारी हरियाणा जीके के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की एक सीरीज चल रही थी। उस सीरीज की आज हमारी टेंथ वीडियो है। अगर आपने पहले की वीडियोज ना देखी हो तो डिस्क्रिप्शन में उन सब का लिंक है, जाइए और ज़रूर देखिए। दोस्तों, इस सीरीज़ के अंदर हमने कम से कम हज़ार क्वेश्चंस को कवर कर लिया, क्योंकि हमने मेन क्वेश्चन के साथ साथ उससे अदर रिलेटेड कंसेप्ट्स को भी साथ के साथ कवर किया है। ज़रूरी नहीं कि HSSC ने आपसे जो अब पूछा है वो आगे भी पूछे, तो जो भी आपसे क्वेश्चन पुट किया जाता है उससे अदर रिलेटेड कंसेप्ट को भी कंप्लीट पढ़िए। आइए करते हैं आज की वीडियो के हमारे कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है? दोस्तों, हमसे 2011 के अकॉर्डिंग ही आंकड़े पूछे जाएंगे, क्योंकि जो अगली जनगणना है वो लगभग 10 साल बाद होती है। हर 10 साल के बाद जनगणना होती है। 2021 के अंदर होनी थी। जनगणना का काम शुरू भी किया गया, लेकिन कोरोना की वजह से उस जनगणना को 2020 में जब कोरोना की स्टार्टिंग हुई, वो 21 वाली जनगणना ही हो रही थी, उसको रोक दिया गया और अभी तक उस काम पर कोई आगे काम हुआ नहीं है। तो अभी तक जो हमसे आंकड़े पूछे जाने हैं वो 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग ही पूछे जाएंगे। और 2011 के अकॉर्डिंग जो हरियाणा की कुल जनसंख्या थी वो थी दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ। या फिर आंकड़ों को छोटा करके पढ़ना सीख लीजिए, याद करने में आसानी होगी। वो है दो सौ तिरपन इक्यावन चार सौ बासठ। अगेन रिपीटिंग, दो सौ तिरपन इक्यावन चार सौ बासठ, जो 2011 के अकॉर्डिंग हरियाणा की कुल जनसंख्या है। या किसी बच्चे को लाख करोड़ में करके भी याद करना है तो उसके लिए भी आसान है, दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ। उसके अंदर से आपको ये भी पता होना चाहिए कितनी मेल पॉपुलेशन थी और कितनी फीमेल पॉपुलेशन थी। तो दोस्तों, इस टोटल पॉपुलेशन में से जो पुरुष जनसंख्या थी वो थी एक करोड़ चौंतीस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ चौंतीस, या फिर छोटे आंकड़ों में कहिए एक सौ चौंतीस चौरानवे सात सौ चौंतीस। क्या थी ये? पुरुष जनसंख्या थी। जो टोटल पुरुष जनसंख्या थी, चाहे उसके अंदर बेबी फीमेल आए या फिर जेंट्स जो मर्द आए या यंग आए, उनकी जो टोटल जो पुरुष जनसंख्या थी वो थी एक सौ चौंतीस चौरानवे सात सौ चौंतीस। और जो महिला जनसंख्या थी वो थी एक करोड़ अठारह लाख छप्पन हजार सात सौ अट्ठाईस। कितनी? एक सौ अठारह छप्पन सात सौ अट्ठाईस। दोनों को टोटल करके देखिए तो कितनी बनेगी? दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हजार चार सौ पैंसठ। पुरुष जनसंख्या एक सौ चौंतीस चौरानवे सात सौ चौंतीस और महिला जनसंख्या है एक सौ अठारह छप्पन और सात सौ अट्ठाईस।
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, हरियाणा में भारत की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत हिस्सा निवास करता है? तो दोस्तों हरियाणा में भारत की कुल जनसंख्या का 2.09% हिस्सा निवास करता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है हरियाणा की पॉपुलेशन भारत की टोटल पॉपुलेशन के कितने परसेंट है या कितने प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। तो हरियाणा में भारत की कुल जनसंख्या का 2.09% हिस्सा निवास करता है। और ऐसा शायद ही कोई बच्चा होगा जिसको भारत की कुल पॉपुलेशन ना पता हो, क्योंकि पिछले कई साल से जब से मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं हमने यही सुना है कि सवा सौ करोड़ भारतीयों के लिए, क्यों भारत की जनसंख्या है जो करोड़ करीब करीब सवा सौ करोड़ है और उसमें से कुल जनसंख्या जो भारत की है उसमें से भारत हरियाणा के अंदर जो निवास करते हैं वो है 2.09%। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो हरियाणा से रिलेटेड है आपका, सर्वाधिक जनसंख्या व जनघनत्व वाला जिला हरियाणा का कौन सा है? दो क्वेश्चन है दोस्तों, एक होता है सर्वाधिक जनसंख्या कौन से जिले की है हरियाणा में, और दूसरा होता है सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला हरियाणा में कौन सा है। तो दोस्तों हरियाणा के अंदर क्षेत्रफल में जो सबसे छोटा जिला है, हरियाणा का क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सबसे छोटा जिला कौन सा है? फरीदाबाद जिला है, जो पूरे उत्तर भारत की सबसे बड़ी औद्योगिक नगरी है। हरियाणा का बारहवां जिला बना था, गुड़गांव से अलग करके 1979 में उसको जिला बनाया गया था। और वो जो जिला है दोस्तों जिसका क्षेत्रफल हरियाणा में सबसे कम है, लेकिन जनसंख्या के अकॉर्डिंग वो हरियाणा में सबसे ज़्यादा है। हरियाणा में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला है फरीदाबाद और सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है फरीदाबाद। और जहाँ की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, जनघनत्व सबसे कम है, तो ऑटोमेटिक सी बात है, सॉरी क्षेत्रफल सबसे कम है तो वहाँ का जनघनत्व भी सबसे अधिक ही होगा। हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा जनघनत्व वाला जिला भी कितना है, कौन सा है? फरीदाबाद। और फरीदाबाद की टोटल जो पॉपुलेशन थी 2011 के अकॉर्डिंग वो थी अठारह लाख नौ हज़ार सात सौ तैंतीस। कितनी थी? अठारह लाख नौ हज़ार सात सौ तैंतीस। और जो वहाँ का जनघनत्व है वो है दो हज़ार चार सौ बयालीस। कितना है फरीदाबाद का जनघनत्व? दो हज़ार चार सौ बयालीस। दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जनघनत्व होता क्या है। जनघनत्व होता है किसी स्पेसिफिक एरिया या फिर एक किलोमीटर के अंदर किसी एरिया में कितने लोग रहते हैं।
एक किलोमीटर एरिया के अंदर किसी भी एरिया के कितने लोग रहते हैं वो उस एरिया का जनघनत्व होता है। पर किलोमीटर कितनी पॉपुलेशन निवास करती है वो होता है जनघनत्व। हरियाणा का सबसे कम जो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो जिला है वो है फरीदाबाद, लेकिन वहाँ की जनसंख्या पूरे हरियाणा में सबसे ज़्यादा है और वहीं का जनघनत्व भी हरियाणा में सबसे ज़्यादा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी तक हमने पढ़ा है हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ की है और जहाँ का जनघनत्व सबसे ज़्यादा है। अगर ज़्यादा पूछा जा सकता है एग्जाम में तो सबसे कम का भी आपको पता होना चाहिए। तो हरियाणा के अंदर जिस ज़िले की सबसे न्यूनतम जनसंख्या है वो कौन सा ज़िला है, या फिर सबसे कम जनसंख्या वाला हरियाणा का कौन सा ज़िला है? तो दोस्तों वो ज़िला है हरियाणा का पंचकूला ज़िला। कौन सा जिला है हरियाणा का जिसकी जनसंख्या सबसे कम है? वो है हरियाणा का पंचकूला जिला। पंचकूला जिला कब बना? वो बना था उन्नीस सौ पचानवे में। कब बना था पंचकूला जिला? उन्नीस सौ पचानवे के अंदर जिला बना था। यहाँ की जो जनसंख्या है वो हरियाणा के सभी जिलों से बहुत सबसे कम है और यहाँ का जो जनघनत्व है वो भी सबसे कम है। जिस ज़िले की जनसंख्या सबसे ज़्यादा थी वहीं का जनघनत्व सबसे ज़्यादा था और जिस ज़िले की जनसंख्या सबसे कम है वहीं का जनघनत्व सबसे कम है। तो दोस्तों पंचकूला की आपको टोटल पॉपुलेशन पता होना चाहिए, क्योंकि बीच के आप डाटा याद करो या ना करो लेकिन आपको सबसे ज़्यादा और सबसे कम का ज़रूर पता होना चाहिए। सबसे ज़्यादा फरीदाबाद की पॉपुलेशन थी दोस्तों अठारह लाख नौ हज़ार सात सौ तैंतीस और वहाँ का जो जनघनत्व था वो था दो हज़ार चार सौ बयालीस और जो पंचकूला की जनसंख्या है वो है पाँच लाख इकसठ हज़ार दो सौ तिरानवे। कितनी है? पाँच लाख इकसठ हज़ार दो सौ तिरानवे। और जहाँ का जनघनत्व है वो, सॉरी दोस्तों, सबसे न्यूनतम जनघनत्व वाला हमारा जो जिला है वो पंचकूला नहीं है, वो सिरसा जिला है। और सिरसा का जो जनघनत्व है वो है तीन सौ तीन पर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। कितना है सिरसा का जनघनत्व? तीन सौ तीन प्रति व्यक्ति वर्ग kilometre. Again repeating friends, Haryana में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है फरीदाबाद की। फरीदाबाद का ही जनघनत्व वहाँ पर सबसे ज़्यादा है। हरियाणा के अंदर न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है पंचकूला और जो न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला है दोस्तों वो है हमारा सिरसा जिला, जहाँ पर अनकाई दलदल पाया जाता है, जो कपास उत्पादन के अंदर सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। और वर्तमान के अंदर हरियाणा का जो सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग जो जिला है वो भी सिरसा ही है। और दोस्तों सिरसा का जो जनघनत्व है वो वर्तमान में पूरे हरियाणा के अंदर सबसे कम है और वो कितना है? वो है तीन सौ तीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। कितना है?
जनघनत्व सबसे कम 303 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, और उधर फरीदाबाद का जिनका सबसे ज़्यादा था वो था 2442। उम्मीद है दोस्तों, देखो आपको आंकड़े याद करना थोड़ा मुश्किल लगता होगा, आपको लगता होगा इतने सारे आंकड़े याद करते करते तो दिमाग की दही बन जाएगी। तो दोस्तों चाहे दही बने या खिचड़ी बने, एग्जाम के अंदर ये आंकड़े पूछे जाते हैं। अगर आपको एग्जाम में अच्छे से स्कोर करना है तो आपको इनको याद करना ही पड़ेगा। और बहुत बार तो ऐसा हुआ है कि HSSC ने इतने आंकड़े पूछे हैं किसी किसी पेपर के अंदर कि आपको खुद को देख के लगेगा कि कितना ज़्यादा पूछा गया है। एक करीब करीब शायद 2017 के अंदर एग्ज़ाम हुआ था फॉरेस्ट रेंजर का, वो कंप्लीट पेपर ही आंकड़ों से भरा हुआ था। तो किसी को नहीं पता कि HSSC क्या पूछ सकती है, इसलिए अपने हर टॉपिक के ऊपर अच्छे से कंसंट्रेट करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है? दोस्तों 2011 के अकॉर्डिंग हरियाणा राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है? वो है पिचहत्तर पॉइंट छः जीरो प्रतिशत। कितनी है? पिचहत्तर point seven five point six zero प्रतिशत। कितनी है? 2011 के अकॉर्डिंग राज्य की कुल साक्षरता दर, अर्थात 2011 के अंदर तक हम 100 में से पिचहत्तर आदमी हमारे पढ़े लिखे थे। तो कितनी थी? पिचहत्तर पॉइंट सिक्स जीरो प्रतिशत जो पॉपुलेशन थी हमारी 2011 के अंदर वो साक्षर थी। उसके अंदर से आपको पुरुष साक्षरता और महिला साक्षरता का भी पूछा जाता है कि 2011 के अकॉर्डिंग पुरुष साक्षरता दर कितनी थी और महिला साक्षरता दर कितनी थी। टोटल तो थी 75.60, जिसके अंदर से पुरुष साक्षरता दर थी दोस्तों 84.1%। कितनी थी? पुरुष साक्षरता दर थी आपकी 84.1% और महिला साक्षरता दर थी 65.9%। पुरुष साक्षरता दर कितनी? 84.1%, महिला साक्षरता दर थी 65.9%। देखिए दोस्तों सारे के सारे आंकड़ों का खेल है। एक बार आपको फिर से रिवाइज करवा रही हूँ। जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा राज्य की जो कुल जनसंख्या है वो है दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हजार चार सौ बैसठ या फिर दो सौ तिरपन इक्यावन चार सौ बैसठ, जिसके अंदर से पुरुष जनसंख्या थी हमारी एक करोड़ चौंतीस लाख चौरानवे हजार सात सौ चौंतीस, महिला जनसंख्या थी एक करोड़ अठारह लाख छप्पन हजार सात सौ अट्ठाईस। और जो ये पुरुष और महिला जनसंख्या अलग अलग डिवाइड की है दोस्तों, इसके अंदर हमारी यंग जनरेशन भी आ गई, जो वृद्ध हैं बड़े बूढ़े वो भी आ गए, और जो बेबी पॉपुलेशन है, जो बच्चों की जनसंख्या है वो भी इसी के अंदर इंक्लूड है।
पुरुष जनसंख्या थी एक करोड़ चौंतीस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ चौंतीस, महिला जनसंख्या थी एक करोड़ अठारह लाख छप्पन हज़ार सात सौ अट्ठाईस। उसके बाद भारत की जो सवा सौ करोड़ की पॉपुलेशन है उसके अंदर से भारत के अंदर करीब करीब दो पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। भारत की कुल जनसंख्या का हरियाणा के अंदर दो पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। और हरियाणा में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जो जिला है दोस्तों वो है फरीदाबाद जिला। तो ज़्यादा जनसंख्या है तो आपको उसकी जनसंख्या भी पता होनी चाहिए। तो फरीदाबाद की जनसंख्या थी हमारी अठारह लाख नौ हज़ार सात सौ तैंतीस और जनघनत्व भी हमारे फरीदाबाद ज़िले का ही सबसे ज़्यादा है। उत्तर भारत की सबसे बड़ी औद्योगिक नगरी है, ज़्यादा उद्योग होंगे तो वहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा होगी। क्षेत्रफल की दृष्टि से फरीदाबाद हरियाणा का सबसे छोटा जिला है और वहाँ का जो जनघनत्व है वो है दो हज़ार चार सौ बयालीस। अगर आपको ज़्यादा पता है, हमारी सबसे कम जो जनसंख्या है वो है पंचकूला ज़िले की। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जनघनत्व कहाँ का था? फरीदाबाद का। सबसे कम जनसंख्या पूछी जाए वो है पंचकूला जिला हरियाणा का, जिसकी जनसंख्या है पाँच लाख इकसठ हज़ार दो सौ तिरानवे। और सबसे कम जनघनत्व वाला जिला पूछा जाए वो है हरियाणा का सिरसा जिला, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से वर्तमान हरियाणा का सबसे बड़ा जिला है और जिसका जनघनत्व है तीन सौ तीन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। कितना है? तीन सौ तीन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट हमने किया था जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है? तो दोस्तों जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य की जो कुल साक्षरता दर है वो है पिचहत्तर पॉइंट छः जीरो प्रतिशत, जिसके अंदर से पुरुष साक्षरता दर है चौरासी पॉइंट एक प्रतिशत और महिला साक्षरता दर है आपकी सिक्सटी फाइव पॉइंट नाइन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अकॉर्डिंग हरियाणा का जो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है वो है गुरुग्राम जिला। कौन सा जिला है? गुरुग्राम जिला। और सर्वाधिक साक्षरता वाला है तो आपको उसका ये भी पता होना चाहिए कि उसकी साक्षरता दर कितनी है। तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला होने के नाते गुरुग्राम की जो साक्षरता दर है वो है चौरासी पॉइंट सात जीरो प्रतिशत। कितनी है? चौरासी पॉइंट सात जीरो प्रतिशत। और अगर आपसे सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला पूछा जा सकता है तो आपसे न्यूनतम साक्षरता वाला जिला भी पूछा जा सकता है। तो हरियाणा का जो सबसे कम साक्षरता वाला, न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है वो है मेवात जिला, जो चौवन पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत पॉपुलेशन वहाँ की पढ़ी लिखी है। कितनी साक्षर पॉपुलेशन है वहाँ की?
चौवन पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत। सबसे ज़्यादा गुरुग्राम की कितनी पढ़ी लिखी थी? चौरासी पॉइंट सात जीरो। और सबसे कम जो पढ़ी लिखी पॉपुलेशन है, सबसे कम साक्षरता वाला जिला हमारा मेवात या फिर वर्तमान में नूंह जो जिला है उसकी जो पॉपुलेशन है वो है चौवन पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में पहली जनगणना कब हुई थी? दोस्तों ये क्वेश्चन आपको इंडिया जीके में भी बहुत बार देखने को मिला है और हरियाणा जीके के अंदर भी आ सकता है क्वेश्चन कहीं पर भी, क्योंकि हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो भारत की जो पहली सुनियोजित जनगणना हुई थी वो हुई थी अठारह सौ इक्यासी में, और वैसे पहली जनगणना पूछी जाए वो हुई थी अठारह सौ बहत्तर में। 1872 के अंदर पहली जनगणना की शुरुआत की गई थी, और अगर सुनियोजित जनगणना पूछी जाए वो हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। तो भारत की जो पहली जनगणना हुई थी वैसे नॉर्मल हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, और पहली सुनियोजित जनगणना पूछी जाए वो हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। अठारह सौ इक्यासी के बाद आज तक भारत की जनगणना कभी नहीं टली थी। ये कोरोना काल आया जब 2021 की जनगणना होती थी उसका कार्यक्रम जो आगे चल नहीं पाया, लेकिन भारत के अंदर जब आपातकाल लगा तो भी भारत की जो जनगणना का काम था वो नहीं रुक पाया था। तो दोस्तों वर्तमान के अंदर जो 2021 की जनगणना होनी थी वो अभी तक नहीं हो पाई है और शायद ही 2021 के अंदर कंप्लीट हो पाए। आगे का तो किसी को कुछ पता नहीं है, लेकिन वर्तमान तक उसके ऊपर कोई काम अभी तक चल नहीं रहा है। और भारत में तो पहली सुनियोजित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। अगर हरियाणा की आपसे पूछी जाए पहली जो जनगणना हुई थी हरियाणा की वो कब हुई, तो दोस्तों हरियाणा की जनगणना पहली जो जनगणना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में, क्योंकि एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को तो हरियाणा राज्य ही बना था और जो जनगणना का टाइम था वो या तो इकसठ में होगी या इकहत्तर में होगी। तो हरियाणा की जो पहली जनगणना थी वो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। तीनों कंसेप्ट ध्यान रखना। भारत की पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में, सुनियोजित जनगणना पूछी जाए वो अठारह सौ इक्यासी के अंदर, और हरियाणा की पहली जनगणना हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल लाट की मस्जिद कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन तो बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। प्रसिद्ध जो पर्यटन स्थल है लाट की मस्जिद वो हिसार में गुजरी महल के अंदर स्थित है और गुजरी महल में इस मस्जिद के अंदर लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है। बहुत बार पूछा जाता है हरियाणा की कौन सी मस्जिद है जिसके अंदर लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग हुआ है, तो हरियाणा के अंदर जो लाट की मस्जिद है गुजरी महल के अंदर स्थित है, वहाँ पर बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है। बहुत सारी बुक्स के अंदर जो लाट की मस्जिद है वो फतेहाबाद में भी शो की गई है, लेकिन दोस्तों जो ला गुजरी महल के अंदर ही है, सभी को पता है हरियाणा में गुजरी महल कहाँ है।
हिसार के अंदर है। हिसार को किसने बसाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। उन्होंने ही गुजरी महल बनवाया था और उसी गुजरी महल के अंदर लाट की मस्जिद स्थित है और उस लाट की मस्जिद के अंदर लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है। तो आप जब एग्जाम के अंदर जब आपके आगे ऑप्शन आते हैं तो आपको पहले हिसार के साथ जाना है, लेकिन अगर हिसार ऑप्शन में नहीं है तो बहुत बार कुछ बुक्स के अंदर मैंने देखा है वहाँ पर फतेहाबाद भी देख दिया गया है। तो आप क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन पर देखिए, है तो हिसार के अंदर, लेकिन बहुत सारी बुक्स में फतेहाबाद भी दिया गया है। पहले आपको हिसार के साथ जाना है, हिसार ऑप्शन में नहीं है तो आपको फतेहाबाद के साथ जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राय मुकुंद दास का छत्ता या फिर बीरबल का छत्ता कहाँ स्थित है? दोस्तों राय मुकुंद दास का छत्ता पूछा जाए या फिर बीरबल का छत्ता पूछा जाए, ये कहाँ पर स्थित है? ये नारनौल में स्थित है, महेंद्रगढ़ नारनौल, ये नारनौल में स्थित है। और इसका निर्माण मुगल शासक शाहजहाँ के दरबारी थे जो मुकुंद दास, उन्होंने करवाया था। बीरबल का छत्ता किसने बनवाया? किसने बनवाया था? राय मुकुंद दास ने बनवाया था। और ये कौन थे? ये मुगल शासक शाहजहाँ के दरबारी थे। नारनौल में स्थित है। इसका निर्माण मुगल शासक शाहजहाँ के दरबारी मुकुंद मुकुंद दास ने करवाया था। तो इसका जो नाम है वो राय मुकुंद दास का छत्ता भी कहा जाता है और इसको बीरबल का छत्ता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जगदमनी ऋषि का संबंध कौन से जिले से है? तो दोस्तों जो जग जमदग्नि ऋषि हैं, सॉरी जमदग्नि ऋषि हैं, उनका संबंध हरियाणा के कौन से जिले से माना गया है? तो जो जमदग्नि ऋषि हैं उनका संबंध हिसार जिले के राखीगढ़ी गांव से माना गया है। कहाँ से माना गया है? हिसार जिले के राखीगढ़ी गांव से जगदमनी ऋषि का संबंध माना गया है। तो दोस्तों जगदमनी ऋषि का संबंध कौन से गांव से था? हरियाणा में हिसार जिले के राखीगढ़ी गांव से। राखीगढ़ी तो सभी का जाना पहचाना नाम है। कहाँ पर है राखीगढ़ी? हिसार जिले में। और वो किस लिए प्रसिद्ध है आपको ये भी पता होना चाहिए। इससे रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, हरियाणा के किस जिले में या फिर गांव में पूछा जाए दुनिया की सबसे बड़ी प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता मौजूद है? राखीगढ़ी में क्या है दोस्तों? ऑप्शन आपको दिए जाते हैं। हरियाणा के किस गांव में या किस जिले के गांव में पूछा जाए दुनिया की सबसे प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता मौजूद है?
तो कहाँ है दोस्तों? ऑप्शन दिए हैं राखीगढ़ी, सिसई काली रावण, पेटवाड़ या फिर बास गांव। तो कहाँ है सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्राचीन जो है हमारे भारत के अंदर, वो है राखीगढ़ी गांव हिसार का। कहाँ है? पहला आपसे क्वेश्चन पूछा था जगदग्नि ऋषि का संबंध कौन से गांव से है या किस जिले से है? वो है हिसार जिले का राखीगढ़ी गांव। और राखीगढ़ी वही गांव है जहां सिंधु घाटी की सबसे प्राचीन सभ्यता पाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत सरकार ने पंजाब को विभाजित करके नया राज्य बनाने के लिए शाह आयोग की स्थापना कब की थी? तो दोस्तों भारत सरकार ने पंजाब को विभाजित करके जो नया राज्य बनाने के लिए, हरियाणा को राज्य बनाने के लिए, क्योंकि हरियाणा राज्य की स्थापना किसकी सिफारिश के आधार पर हुई थी? शाह आयोग की सिफारिश के आधार पर हुई थी। और उस शाह आयोग की जो स्थापना है वो कब की गई थी? शाह आयोग के अंदर कितने सदस्य थे ये भी पूछा जाता है। तीन सदस्य थे। और शाह आयोग की जो स्थापना की गई थी, ऑप्शन दिए हैं एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, दूसरा 22 अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को, तीसरा ऑप्शन है आपके पास सात नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, और चौथा ऑप्शन है दोस्तों तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। कब की गई थी दोस्तों? शाह आयोग की स्थापना की गई थी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ। उसी शाह आयोग की रिपोर्ट के आधार पर एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब और हरियाणा को अलग-अलग किया गया था, या फिर हरियाणा नया राज्य बना था। और जब हरियाणा नया राज्य बना तो पंजाब का इसको पैंतीस पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत हिस्सा दिया गया था। पंजाब का कितना हिस्सा दिया गया? पैंतीस पॉइंट जीरो आठ परसेंट हिस्सा हरियाणा को दिया गया था। और ये कब दिया गया था? शाह आयोग की स्थापना हुई थी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी और उसी रिपोर्ट के आधार पर एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के किस जिले में व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम के आधार पर किलोमीटर योजना की शुरुआत की गई है? दोस्तों बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, लगभग 2020 के अंदर जो मार्च फरवरी के अंदर जो एग्जाम हुए थे उसके अंदर पूछे गए थे। तो जो हरियाणा के अंदर व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम पर आधारित किलोमीटर योजना शुरू की गई है, एक तो आपको पता होना चाहिए किलोमीटर योजना किस पर शुरू की गई है, वो किस पर शुरू की गई है, व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम पर आधारित है। और ये किलोमीटर योजना कहाँ शुरू की गई? ऑप्शन दिए हैं गुरुग्राम, महेंद्रगढ़, नूंह या फिर अंबाला। तो जो किलोमीटर योजना की शुरुआत है वो हरियाणा के गुरुग्राम जिले से की गई है। कहाँ से की गई है किलोमीटर योजना की शुरुआत? हरियाणा के गुरुग्राम जिले से किलोमीटर योजना की शुरुआत की गई है और ये योजना व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम पर आधारित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1 जनवरी 2020 की स्थिति में पंजाब व हरियाणा उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों एट प्रेजेंट 1 जनवरी 2020 का पूछा है, क्योंकि ये फरवरी और मार्च 2020 के अंदर एग्जाम हुए थे, जो ऑनलाइन एग्जाम हुए थे उसके अंदर बिल्कुल रिसेंट का क्वेश्चन पूछा गया था कि पंजाब हरियाणा जो मुख्य हमारा हाई कोर्ट है उसके मुख्य न्यायाधीश कौन है। ऑप्शन दिया है रविशंकर झा, कृष्ण मुरारी, ऑप्शन 3 पर है तीरथ सिंह ठाकुर और ऑप्शन 4 है राजीव शर्मा। तो वर्तमान के अंदर भी या फिर 1 जनवरी 2020 की बात की जाए या फिर आज हम जून 2021 की बात करें, वर्तमान में भी हरियाणा के जो मुख्य न्यायाधीश हैं पंजाब व हरियाणा हाई कोर्ट के, वो है रविशंकर झा। और फ्रेंड्स जो हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट है, sorry Punjab and Haryana high court है, उससे रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको इससे बेसिक कंसेप्ट, सबसे पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट जो मैं आपको यहाँ पर करवा रही हूँ। सबसे एक तो मैंने बिल्कुल अलग वीडियो बनाई है आपके लिए जिसके अंदर कंप्लीट कोर्ट के आपको डिटेल दी है। थोड़ी सी डिटेल आपको यहाँ पर भी बताती हूँ। जो हमारा पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट है, स्टार्टिंग के अंदर इसका नाम पंजाब हाई कोर्ट था और दोस्तों इसकी स्थापना भारत सरकार अधिनियम 1915 के तहत लाहौर में की गई थी। बहुत बार पूछा गया है कहाँ पर स्थापना की गई और किस अधिनियम के तहत की गई, तो दोस्तों पंजाब हाई कोर्ट के नाम से की गई थी, लाहौर के अंदर इसकी स्थापना की गई थी 1915 के अंदर भारत सरकार अधिनियम 1915 सॉरी 1919 के अंदर हुई थी स्थापना, लेकिन जो अधिनियम था वो था भारत सरकार अधिनियम 1915। अगेन रिपीटिंग, भारत सरकार अधिनियम 1915 के तहत पंजाब हाई कोर्ट के नाम से लाहौर में इसकी स्थापना की गई। स्थापना हुई 1919 के अंदर और जब 1919 के अंदर पंजाब हाई कोर्ट की स्थापना लाहौर में की गई, उस दौरान जो इसके मुख्य न्यायाधीश थे 1919 में, वो थे सादी लाल। कौन थे? जस्टिस सादी लाल। और जस्टिस सादी लाल का पढ़ना हमारे लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि दोस्तों ये हरियाणा के रेवाड़ी जिले से संबंध रखते थे। कहाँ से संबंधित थे? रेवाड़ी जिले से संबंधित थे। सादीलाल नाम था। 1919 के अंदर जो पंजाब हाई कोर्ट के पहले न्यायाधीश बने थे वो थे सादीलाल। और सादीलाल कहाँ से संबंधित थे? रेवाड़ी से। उसके बाद जब भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर पंजाब के दो टुकड़े हो गए, पंजाब आधा पाकिस्तान के अंदर चला गया, आधा इंडिया के अंदर आ गया।
उस दौरान इस हाई कोर्ट को लाहौर से स्थानांतरित कहाँ किया गया, ये भी पूछा जाता है। तो उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर पंजाब हाई कोर्ट को लाहौर से स्थानांतरित करके शिमला लाया गया था। कब लाया गया शिमला के अंदर हाई कोर्ट को? उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो आपको उन्नीस सौ सैंतालीस में भी पता होना चाहिए कि उस दौरान कौन थे यहाँ के चीफ जस्टिस। उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर जब शिमला के अंदर मुख्य न्यायालय लाया गया उसके अंदर थे उस वक्त न्यायाधीश थे जस्टिस रामलाल। कौन थे? जस्टिस रामलाल। उन्नीस सौ उन्नीस में थे शादीलाल और उन्नीस सौ सैंतालीस में थे रामलाल। उसके बाद जो अभी रिसेंट थोड़े दिन पहले एग्जाम हुआ था क्लरिकल का दो हज़ार उन्नीस के अंदर, उसके अंदर भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, कंप्लीट डेट के साथ पूछा गया कि चंडीगढ़ के अंदर जो वर्तमान में कहाँ पर है, पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट चंडीगढ़ में स्थित है, तो पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट को चंडीगढ़ में कब स्थानांतरित किया गया? तो दोस्तों चंडीगढ़ के अंदर जो शिमला से चंडीगढ़ लाया गया वो था सत्रह जनवरी उन्नीस सौ पचपन को। कब लाया गया था? कंप्लीट डेट याद रखना, अकेला उन्नीस सौ पचपन नहीं पूछा गया था। सत्रह जनवरी उन्नीस सौ पचपन को सॉरी शिमला से पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट है जो उसको चंडीगढ़ स्थानांतरित किया गया था। तो आपको उन्नीस सौ उन्नीस का पता है, उन्नीस सौ सैंतालीस का पता है, तो आपको उन्नीस सौ पचपन में भी पता होना चाहिए कि जब चंडीगढ़ आया तो चीफ जस्टिस कौन थे। तो उन्नीस सौ पचपन के अंदर हमारे चीफ जस्टिस थे अमरनाथ भंडारी। कौन थे? अमरनाथ भंडारी। उन्नीस सौ उन्नीस में शादीलाल, उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर रामलाल और उन्नीस सौ पचपन के अंदर थे अमरनाथ भंडारी। तब तक हरियाणा का नाम नहीं था, हरियाणा नाम जुड़ा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब हरियाणा बनाया गया तो कोर्ट का नाम रखा गया पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट। तो आपको उस दौरान का भी पता होना चाहिए कि जब हरियाणा बना पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट इसका नाम रखा गया तो मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो उस वक्त हमारे मुख्य न्यायाधीश थे उन्नीस सौ छियासठ के अंदर, वो थे मेहर सिंह। कौन थे? मेहर सिंह। और वर्तमान में है रवि शंकर झा। सारे के सारा डाटा फिर से बताती हूँ। उन्नीस सौ पंद्रह अधिनियम था जो भारत सरकार का अधिनियम उन्नीस सौ पंद्रह, उसके तहत ये हाई कोर्ट बनाया गया था, लाहौर में बनाया गया था। उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर ये स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर जो जज थे वहाँ के जो चीफ जस्टिस थे वो थे शादीलाल, जो रेवाड़ी से संबंधित थे। उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर जो शिमला लाया गया आज़ादी के बाद, तब वहाँ के चीफ जस्टिस थे रामलाल। और सत्रह जनवरी उन्नीस सौ पचपन को जब चंडीगढ़ लाया गया तब थे चीफ जस्टिस हमारे अमरनाथ भंडारी। और एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब हरियाणा अलग हुआ, हरियाणा का नाम कोर्ट के साथ जोड़ा गया, तब थे इनके मुख्य न्यायाधीश थे मेहर सिंह और वर्तमान में पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं रवि शंकर झा। उम्मीद है दोस्तों आपको सारे कंसेप्ट बहुत अच्छे से याद हो रहे होंगे। अगर याद नहीं होते हैं ऐसे तो एक बार लिख के देखा करो, एक बार लिखोगे, दो बार लिखोगे, जितना पेन घिसाओगे किस्मत उतना ही ज़्यादा चमकने वाली है। तो पेन घिसाने के अंदर संकोच नहीं करना, लिख के देखोगे, खुद लिखोगे, आपको उतना ही जल्दी याद होगा। हरियाणा के किस राजनीतिक नेता को 2019 का यूथ आइकॉन के अवार्ड से नवाजा गया है? तो दोस्तों पूछा है हमसे 2019 के अंदर किस राजनीतिक नेता को हरियाणा में यूथ आइकॉन अवार्ड से नवाजा गया? ऑप्शन दिए हैं देवेंद्र बबली, दुष्यंत चौटाला, कुलदीप बिश्नोई और दीपेंद्र हुड्डा। तो दोस्तों इसका आंसर है दुष्यंत चौटाला, जो वर्तमान हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं, सबसे कम उम्र के उप मुख्यमंत्री बने हैं। तो इनको 2019 के अंदर यूथ आइकॉन के जो खिताब है उससे नवाजा गया था। किसको दिया गया था? दुष्यंत चौटाला को 2019 का यूथ आइकॉन अवार्ड या खिताब दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा की एकमात्र कौन सी ऐसी दरगाह है जहां वर्तमान तक भी महिलाओं का प्रवेश वर्जित है? दोस्तों देखिए, धार्मिक मामलों में कोई हम इंटरफेयर तो नहीं कर सकते, लेकिन कहीं ना कहीं लिंग भेद धार्मिक मामलों में भी आज तक देखने को मिल रहा है। तो हरियाणा के अंदर भी एक ऐसी दरगाह है जहां आज भी महिलाएं पूजा करने के लिए नहीं जा सकती। तो वो कौन सी दरगाह है दोस्तों? ये है हमजा पीर की दरगाह, जो नारनौल में स्थित है। कहाँ है? हमजा पीर की दरगाह है जो नारनौल में स्थित है, नारनौल महेंद्रगढ़ जिसको आप कहोगे। और वहाँ पर आज भी महिलाओं का प्रवेश करने की मनाही है। देखिए धार्मिक मामला है, लेकिन फिर भी आज जब हम बराबरी की बात करते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमें फिर भी पता होने चाहिए। हरियाणा के अंदर आज भी एक ऐसी दरगाह है, वो हमजा पीर की दरगाह है, जहां आज भी महिलाओं का प्रवेश निषेध है या वर्जित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में मामा भांजा दरगाह कहाँ की प्रसिद्ध है? कितनी बार एग्जाम में आ गया दोस्तों ये क्वेश्चन। तो हरियाणा के अंदर जो मामा भांजा दरगाह है बहुत फेमस है, एग्जाम्स के में अंदर बहुत बार पूछा गया। ये दरगाह सोनीपत में है। कहाँ है मामा भांजा की जो दरगाह है वो सोनीपत में स्थित है।
बिड़ला मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों बिड़ला मंदिर कुरुक्षेत्र में ब्रह्म सरोवर के पास स्थित है। कहाँ स्थित है बिड़ला मंदिर? ब्रह्म सरोवर के पास। ब्रह्म सरोवर कहाँ है? कुरुक्षेत्र में है ब्रह्म सरोवर, जो कुरु राजा ने बनवाया था, जो चारों ओर से पक्का बना हुआ हरियाणा का एकमात्र पवित्र सरोवर है। जहाँ पर बिड़ला मंदिर है, वो बिड़ला मंदिर उसी कुरुक्षेत्र के अंदर ब्रह्म सरोवर के पास स्थित है। और बहुत बार पूछा जाता है कि बिड़ला मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो इस मंदिर का निर्माण जुगल किशोर बिड़ला ने करवाया था और उनके नाम पर ही बिड़ला मंदिर रखा गया है। तो अगेन रिपीटिंग, बिड़ला मंदिर कुरुक्षेत्र में ब्रह्म सरोवर के पास स्थित है और इसका निर्माण करवाया था जुगल किशोर बिड़ला ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे प्राचीन स्थल या सबसे पुराना स्थल कौन सा है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का हरियाणा में जो सबसे प्राचीन स्थल पूछा जाए वो है भीड़ाना। भीड़ाना कहाँ है? फतेहाबाद जिले में है। सिंधु घाटी सभ्यता का हरियाणा में जो सबसे प्राचीन स्थल है वो भीड़ाना है और भीड़ाना फतेहाबाद जिले में है। और यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के तीनों कालों के अवशेष मिले हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हरियाणा में ऐसी कौन सी जगह है जहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के तीनों कालों के अवशेष मिले हैं? वो जगह है हमारी फतेहाबाद जिले का भीड़ाना गांव। तो सिंधु घाटी सभ्यता का हरियाणा में जो सबसे प्राचीनतम स्थल है वो भीड़ाना है और ये फतेहाबाद जिले में है और यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के तीनों कालों के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट है हमारा, हरियाणा का नहरों का शहर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों हरियाणा के अंदर नहरों का शहर जिसे कहा जाता है वो है टोहाना को। टोहाना फतेहाबाद जिले में पड़ता है और टोहाना को हरियाणा का नहरों का शहर कहा जाता है। इसके साथ साथ पूछा जाए हरियाणा में नदियों का शहर कौन सा है, नदियों का शहर पूछा जाए तो पंचकूला होगा और नहरों का शहर पूछा जाए तो टोहाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? देखिए स्टेडियम आ गए हैं, स्टेडियम की बात है तो नेताजी जो सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम है ये कहाँ स्थित है? ये पलवल जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम पलवल में स्थित है। वही पलवल जहाँ पंचवटी मंदिर है जो पांडवों के लिए प्रसिद्ध है और वो पंचवटी मंदिर जो सबसे प्राचीनतम मंदिर माना गया है, जो पांडवों के काल का मंदिर माना गया है, उसे पलवल के अंदर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम।
नेक्स्ट है हमारा कौशल विकास विश्वविद्यालय जो पलवल के दुधौला गांव में स्थित है, उसका नया नाम क्या है? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौशल विकास विश्वविद्यालय हरियाणा का कहाँ पर स्थित है। तो कौशल विकास विश्वविद्यालय पलवल के दुधौला गांव में स्थित है। कहाँ है? पलवल के दुधौला गांव में। और उसका नया नाम क्या है? विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय। क्या नाम है उसका? नया जो नाम रखा गया है, पहले सिर्फ था कौशल विकास विश्वविद्यालय और अब है विश्वकर्मा कौशल विकास विश्वविद्यालय। तो एग्जाम के अंदर आए विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय हरियाणा में कहाँ स्थित है? तो वो है पलवल के दुधौला गांव में। नेक्स्ट आपका पलवल से ही रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन देखिए, पलवल की कौन सी हवेली प्रसिद्ध है? पलवल के अंदर एक बहुत बड़ी हवेली बताई जाती है दोस्तों, जो बहुत ही पुराने टाइम से प्रसिद्ध है। वो कोई वहाँ के सेठ होते थे और वो हवेली है चौधरी काशीराम की हवेली। पलवल की एक हवेली बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और वो हवेली है चौधरी काशीराम की हवेली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, विनोबा भावे के संदेश जनता तक पहुंचाने के लिए कौन से कवि जो हरियाणवी में गाते थे वो मधुर गीत गाते थे? तो दोस्तों विनोबा भावे के संदेश आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए वो किसके संदेश पहुंचाते थे। विनोबा भावे के संदेश पहुंचाते थे और वो कवि थे और हरियाणवी के अंदर गाते थे, तो वो कौन थे? ऑप्शन दिए हैं हमें श्री राम शर्मा, सुरेंद्र शर्मा, भाई परमानंद और पंडित नेकी राम। तो दोस्तों आपको पता है श्री राम शर्मा का कौन सा वो था जो न्यूज़पेपर आया, वो था तिलक। श्री राम शर्मा का, राम के नाम का हम तिलक लगाते हैं, आपको साथ के साथ ऑप्शन भी समझाती रहती हूँ। श्री राम शर्मा का जो था वो तिलक नामक समाचार पत्र था। सुरेंद्र शर्मा हरियाणा के प्रसिद्ध हास्य कवि हैं और पंडित नेकी राम शर्मा जिन्होंने 1930 के अंदर संदेश नामक पत्रिका निकाली थी। 4 सितंबर अठारह सौ सतासी को इनका रोहतक के कलंगा गांव में जन्म हुआ था, जो वर्तमान के अंदर भिवानी में है। और इस क्वेश्चन का आंसर है हमारा भाई परमानंद। वो भाई परमानंद थे, हरियाणवी कवि थे, जो विनोबा भावे के संदेश जनता तक पहुंचाने के लिए मधुर गीत गाते थे। कौन गाते थे? भाई परमानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वर्तमान हरियाणा में कौन सी विधानसभा चल रही है? तो दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए वर्तमान हरियाणा में कौन सी विधानसभा है। वर्तमान में हरियाणा में चौदहवीं विधानसभा चल रही है, जिसके मुख्यमंत्री हैं हमारे मनोहर लाल खट्टर, जिसके विधानसभा अध्यक्ष हैं ज्ञानचंद गुप्ता जो पंचकुला से विधायक है, और जिसके उपाध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष बहुत।